नमस्कार दोस्तों सुनीतास किचन को प्लीज सब्सक्राइब कीजिए साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस कीजिए ताकि न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके हलो मानिया बेबी हाई आज हमारे साथ मानिया है सुनीतास किचन में पिने अपनी मामे की घर आई है और साथ इसकी प्यारी रेसिपी लेकर आई है तो आप इससी रेस्पी को छाइं मानिया बताते गी है कि क्या बना रही है क्या इंग्रिडियन्ट ली है बानिया क्या देचे के लिए भ्ल Lebens I rat और यह वीक फील का रस्बेरी है क्रिस्टल्स जैली क्रिस्टल्स और यह अमूल का बटर है और यह कस्टर्ड पाउडर है और यहां हमने 10 बारा बिस्किट्स ले लिये हैं बहुत बढ़ी आचले हम बनाना शुरू करते हैं दूद को हम बॉइल करने रखेंगे सबसे पहले जब तक हमारा दूद बॉइल हो रहा है तब तक हम कस्टर्ड पाउडर को पानी के साथ मिक्स कर लेंगे अब हम इसमें शुगर डाल देंगे कस्टर्ड पाउडर में जो पानी मिलाए था अब हम उसको इसमें डाल देंगे याद रखें कि आप इसे चलाते रहें दो से तीन मिनट तक नहीं तो दूद जल सकता है हमारा हमने कस्टर्ड को तीन मिनट तक घुमाया है और हमारा कस्टर इतना ठिक होना चाहिए कि थंडा हो तब तक हम आघे का प्रोसीजर कर लेंगे आपनी कस्टर्ड तो बहुत अच्छा बना लिया अब आगे क्या कर ना है बिटा अब हम ये हमने वाव बहुत अच्छा आप कुकिंग अच्छ से जानती हैं बहुत मानिया है हमारे बिस्किट्स हो गए हैं अब हमें इसे अच्छ से क्रश कर लेना है अब हम इन्हें इन्हें बोल में निकाल लेंगे ये हमारे क्रश बिस्किट्स में हम मेल्टेड बटर डालेंगे और इसे अच्छ से मिला लेंगे बिस्किट कस्टर्ड पुडिंग को हम एक ग्लास में सेट करने जा रहे हैं तो हमारी सबसे पहली लेयर होगी बिस्किट्स की डाल लिया है और अब इसको हम अच्छ से प्रेस करेंगे हमारा कस्टर्ड ठंडा हो चुका है अब हमारे पास ये फ्रूट्स हैं हम इनको डाल लेंगे ये कितना कलर्फुल लग रहा है मानिया अब आगे क्या करना है अब ये जो हमने बिस्किट्स की लेयर बनाई थी ये फर्स्ट लेयर थी अब हम इसमें सेकेंड लेयर कस्टर्ड की डालेंगे मैंने 500 ml पानी लिया है और अब हम जेली बनाएंगे तो चलिए हम इसको उबलने डाल देते हैं पानी को हम अच्छे से गरम कर लेंगे मानिया बेटा ये अच्छे से गरम हो गया है मैं से आपको उठा के दे देंगे आपका हाथ एक बार जलतुका है ना पाकेट में से आपको ये 2 चीज़े मिलेंगी जिन्हें प्री मिक्स बोलते हैं हम उन्हें मिला देंगे अब यह हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे इसका कलर तो बहुत अच्छा है और यह रास्परी ट्रेड है जैली को हम यह कस्टर्ड पे डालेंगे यह हमारी थर्ड लेयर होगी हमारी हमने जैली की थर्ड लेयर डाल ली है अब हम इसको फ्रिज में ठंडा होने के लिए लखेंगे कम से कम आदे घंटे तक यह देखिए हमारी बिस्किट कस्टर्ड पुडिंग की लेयर इसकिती अच्छे से सेट हो गई है वाओ पानिया यह तो आपने कमाली कर दिया इससे हम थोड़ा और ब्यूटिफुल दिखाने के लिए गार्निश करेंगे वाओ लुकिंग सो ब्यूटिफुल आप यह बिस्किट कस्टर्ड पुडिंग को एक बाउल में भी सेट कर सकते हैं आपने जो डेजर्ट परनाया पहले आप ही टेस्ट करो पिटा कैसा बनाया हमको बता है मैं खाऊंगा मैं खाऊंगी मैं खाऊंगा तो मानिया लडाई नहीं बहुत सारे बनाए हमने इतनी आसान यम्मी और टेस्टी डेसिपी जो आपके बच्चे भी बहुत आसानी से बना सकते हैं तो इसे आप ट्रायर जरूर कीजिए और कमेंट करना ना बूले यम्मी हाँ हमारे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर जरूर करना